तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस video में। दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप rubik trade application में trading कैसे कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूं कि आप rubik trade application में trading कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हम इस video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको rubik trade application को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। हमने यहाँ पे पहले ही से डाउनलोड कर लिया है। चलिए इसे ओपन करते हैं। ओपन होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना अकाउंट बनाना पड़ता है। हमने पिछले video में यहाँ पे अकाउंट बनाना आपको बता दिया था, आप उस video को जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पे आपको दो अकाउंट देखने को मिलता है, एक रियल अकाउंट और एक डेमो अकाउंट। अगर आप शुरू में बिगनर से, आप न्यू है, अगर आप trading सीखना चाहते हैं तो आप शुरू में आपको डेमो अकाउंट पर ही trading करना सीखना होगा। फिर आपको अगर प्रैक्टिस हो जाएगा, अच्छे से एक्सपीरियंस हो जाएगा, उसके बाद आप रियल अकाउंट में अपना trading कर सकते हैं। तो आज की इस video में हम डेमो अकाउंट से यहाँ पे trading करने वाले हैं। तो आपको यहाँ पे डेमो अकाउंट में trading करने के लिए 10,000 रुपये मिलते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे इसके कुछ फीचर है। यहाँ पर आपको एक यहाँ पर ग्राफ का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ से आप क्लिक करके यहाँ पे अपना ग्राफ को यहाँ से चेंज कर सकते हैं कि आपको किस ग्राफ पे यहाँ पे trading करना है। तो चलिए हम इसे एरिया चार्ट में ही से रहने देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको टाइमिंग का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ से टाइमिंग को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको थीम का ऑप्शन मिलता है कि आपको किस थीम में यहाँ पे trading करना है। आप वाइट थीम भी कर सकते हैं या फिर आप डार्क थीम भी कर सकते हैं। और लास्ट वाले ऑप्शन से आप अपने इस फ़ोन को रोटेट भी कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार से भी trading कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे पहले एसेट को सिलेक्ट करना है। तो आपको यहाँ पे कंट्री का कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपके यहाँ पे एसेट सारा खुल जाएगा। आप यहाँ से देख सकते हैं कौन सा एसेट पॉपुलर है, करेंसी है, किस एसेट में आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा है, वहीं आपको एसेट यहाँ पे सिलेक्ट करना है। आप यहाँ पे आप इसका प्रॉफिट को देख सकते हैं, किस एसेट में कितना प्रॉफिट यहाँ पे मिल रहा है। चलिए हम इस GBP USD पर क्लिक करते हैं। इस पर 80% का प्रॉफिट मिल रहा है, यही एसेट हम सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे टाइमिंग को सिलेक्ट करना है कि आपको कितने टाइम तक ट्रेड करना है। तो यहाँ से आप प्लस पर क्लिक करके टाइमिंग को भी बढ़ा सकते हैं। तो हम 1 मिनट ही रहने देते हैं। और उसके बाद आपको यहाँ पे एक इन्वेस्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। आपको यहाँ पे प्लस पर क्लिक करके अपने पैसे को सिलेक्ट करना है कि आपको यहाँ पे कितने रुपए का यहाँ पे इन्वेस्ट करना है, यानी कि trading करना है। तो आप यहाँ से अपने रुपए को भी यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए हम 20 रुपये से ही पहले trading करते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक पुट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, एक कॉल का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि यह क्या है। तो दोस्तों आप ये जो ग्राफ देख रहे हैं, आपको यहाँ पे प्रिडिक्शन करना है कि 1 मिनट बाद ये ग्राफ ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा। अगर आपको लगता है कि 1 मिनट बाद ये ग्राफ ऊपर जाएगा तो आपको कॉल पे क्लिक कर देना है।
अगर आपको लगता है कि 1 मिनट बाद ये ग्राफ नीचे जाएगा तो आपको पुट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस तरीके से आप यहाँ से अपना trading को कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मुझे लगता है कि 1 मिनट बाद ये ग्राफ ऊपर जाएगा तो हम कॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं और कंफर्म पे क्लिक कर देते हैं। अब हमें 1 मिनट तक वेट करना है। अगर ये ग्राफ ऊपर चला जाता है तो हमें प्रॉफिट हो जाएगा, नहीं तो अगर ये नीचे जाएगा तो हमें लॉस हो जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं हमें यहाँ पे प्रॉफिट हो चुका है। हमने 20 रुपये लगाया था और हमें 16 रुपये का प्रॉफिट हो चुका है और यहाँ पे हमने टोटल 36 रुपीज़ earning यहाँ पे कर लिए हैं। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन से आप इस तरीके से यहाँ पे डेमो अकाउंट से trading करना सीख सकते हैं। फिर इसी तरीके से आप रियल अकाउंट में भी trading कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको अब trading करना इसमें आ गया होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो कर दीजिए लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।